Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Community Pharmacy and Management का नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर नंबर 6, जो कि है medicationadherence को लेकर के। छोटा चैप्टर है, एक ही लेक्चर में खत्म हो जाएगा, ज्यादा बड़ा नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत बेसिक सी चीज समझाई गई है और जो जरूरी भी है। एडहेरेंस, medicationadherence मतलब कि जो दवाई डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, लिखते हैं, ठीक है ना, उनका अनुपालन। अनुपालन मतलब वो एक पेशेंट कितनी आ, सही तरीके से उसको यूज कर रहा है, खा रहा है, ठीक है ना, that is called medication adherence, ठीक है ना। तो लेकिन इसके अंदर कुछ चीजें हैं ना, ज्यादातर केस में देखा गया है मोर देन 50% केस में कि पेशेंट जो है वो दवाइयां प्रॉपर नहीं खाता है, ठीक है। तो वो ये कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि नॉन एडहेरेंस के लिए उसे अफेक्ट करते हैं, या क्या स्ट्रेटजीज हैं कि उसको नॉन एडहेरेंस ना फॉलो करे, एडहेरेंस को फॉलो करे। सिंपल सी बात है, यानी कि दवाइयां टाइम पे खाए। सिंपल सी बात से आज हम बात करने वाले हैं कि जो दवाइयां टाइम पर पेशेंट कैसे खाए। हम सबको पता है, आप सबको, आप सबने भी मेडिकेशन वगैरह खाई होगी, एक टाइम के बाद आप नहीं खाते सही से मेडिकेशन। अगर एक लंबी बीमारी है, 10-15 दिन का कोर्स है, तो कभी ना कभी बीच में भूल जाएंगे, कुछ ना कुछ हो जाता है कि आप प्रॉपर दवाई नहीं खाते हैं। तो बस वही है medicationadherence. तो एडहेरेंस का अगर आप हिंदी समझोगे तो अनुपालन, इससे क्या है कॉन्सेप्ट समझना आसान हो जाएगा। अनुपालन करना, जिसने जैसा कहा है उसको वैसा ही फॉलो करना, that is called अनुपालन, ठीक है ना। तो medicationadherence की अगर हम डेफिनेशन की बात करें, किसकी बात करें, डेफिनेशन की, तो हमारे पास इसकी दो डेफिनेशन है, ठीक है। हमारे पास इसकी दो डेफिनेशन है। एक डेफिनेशन है एफडीए के द्वारा दी गई है, है ना, the US Food and Drug Administration, US FDA क्या कहता है, medicationadherence और टेकिंग मेडिकेशन करेक्टली, है ना। तो सिंपल यहां से बात आ गई समझ में, अनुपालन, दवाइयों को सही तरीके से लेना, वो medicationadherence कहलाता है। इज जनरली डिफाइंड एज, अब देखो इसकी भी डेफिनेशन है, दवाई सही तरीके से लेना है, इसको भी डिफाइन किया गया है। कब माना जाएगा कि पेशेंट ने दवाई सही तरीके से ली है, कब माना जाएगा ये चीज, और जरूरी है ये चीज, है ना। जब लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स होते हैं, और सॉरी लंबी बीमारियां होती हैं, हार्ट की है, बीपी की है, आपकी डायबिटीज है, तो मेडिकेशन, medicationadherence बहुत जरूरी होता है। तो कह रहा है इसको हम डिफाइन कर सकते हैं, the extent to which patient take medication as prescribed by their doctor. The extent, किस हद तक पेशेंट ने मेडिकेशन लिया है, ठीक उसी प्रकार जैसे कि प्रिस्क्राइब किया गया है डॉक्टर के द्वारा।
सिंपल सी बात होगी, है ना, एक्सटेंट किस हद तक। दिस इन्वॉल्व, अब इसके अंदर क्या क्या चीजें इन्वॉल्व होती हैं, factor such as getting prescription filled. Prescription filled का मतलब डॉक्टर कहेगा ठीक है आप प-, 20 दिन बाद आके दिखाना, 20 दिन की दवाएँ लिख रहा हूँ, लेकिन आपने दिखाया 30 दिन बाद, क्यों? आपने दवाई खाई नहीं प्रॉपर, तो आपकी दवाइयाँ 20 दिन की दवाइयाँ आपकी 30 दिन चल गई, तो आपने प्रॉपर रिफिल नहीं किया आकर के, यानी कि प्रॉपर दवाइयाँ नहीं लिया आकर के। रिमेम्बरिंग टू टेक मेडिकेशन, आप कब प्रिस्क्रिप्शन अपना वापस से लेते हैं, यानी कब दवाइयों को रिफिल करवाते हैं, दवाइयों को कितना याद रखते हैं, और अंडरस्टैंडिंग द डायरेक्शन, डायरेक्शन मतलब कौन सी दवा कब खानी है, किस समय खानी है, कितनी बार खानी है, ये सब चीजें तुम्हारी मेडिकेशन एडहेरेंस के अंदर काउंट होती है। अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन, ठीक है, अमेरिकन जो मेडिकल एसोसिएशन है वो कहती है if a patient is considered adherent, patient को एडहेरेंट हम कब मान लेंगे, 100% कभी भी फॉलो नहीं हो पाती है अगर उसने 80% प्रिस्क्राइब मेडिसिन ले ली है टाइम से, ठीक है ना, तो वो क्या है, एडहेरेंट कहलाएगा। If patient take less than 80% of their prescribe medication, अगर उसने अपनी टोटल मेडिकेशन में से 80% से भी कम दवाइयाँ खाई हैं उसने, then they are considered non adherent. Simple सी बातें हैं, कोई टफ नहीं, बिल्कुल टफ नहीं। अब यहाँ पर बेटा एक, अ, बड़ा ही, अ, कंफ्यूजन पैदा होती है, एडहेरेंस, कॉम्प्लियंस और परसिस्टेंस। कई बार लोग कहते हैं कि दोनों सिनोनिम है, तो हाँ दोनों का मतलब एक ही है, अनुपालन करना, ठीक है। फिर डिफरेंस क्या है, क्यों फिर इन दोनों को अलग-अलग हम लोग पढ़ते हैं, क्यों इन दोनों को अलग-अलग लिखा जाता है, ठीक है ना। तो इसको यहाँ पर सिंपल सा हम डिफरेंस समझ लेंगे, एक बहुत ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। सिंपल सा अगर मैं डिफरेंस बता दूँ तो एडहेरेंस का मतलब होता है एक तरह से मैं कह दूँ सेल्फ एक्टिव, यानी कि जो पेशेंट है वो खुद से एक्टिव है कि मुझे बीमारी है, मेरे को दवाइयाँ टाइम से खानी है, और वो टाइम से खा रहा है, ठीक है ना। कॉम्प्लियंस, इसमें क्या है, वो ऑर्डर, निर्देश, वो क्या सोच रहा है, अरे यार डॉक्टर ने दे दी दवाइयाँ, अब खानी पड़ेंगी, अच्छा डॉक्टर ने कब कब दी है, अच्छा ठीक है डॉक्टर, मतलब यहाँ पर क्या है, वो कॉम्प्लियंस में एक तरह से ऑर्डर मान करके फॉलो कर रहा है। यहाँ पर वो खुद से पार्टिसिपेट कर रहा है कि यार मैं बीमार हूँ, मेरे को टाइम से खानी है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, बारीक डिफरेंस, ठीक है। तो इसमें बहुत छोटा डिफरेंस आता है और परसिस्टेंस होता है, आप जो कितने लंबे समय तक आप दवाइयाँ खाते रहे। तो देख लेते हैं फटाफट। The terms compliance, adherence and persistence are used, ये तीन टर्म्स का इस्तेमाल होता है, आर यूज्ड टू कैरेक्टराइज। हमको जब कैरेक्टराइज करना है आप पेशेंट्स बिहेवियर, हम एक पेशेंट्स के बिहेवियर को कैसे जांचेंगे कि दवाइयों के प्रति उसका कैसा बिहेवियर है, खा रहा है समय से नहीं खा रहा। तो हम तीन चीजें चेक करते हैं, पेशेंट मेडिकेशन कॉम्प्लियंस, एडहेरेंस और परसिस्टेंस, ठीक है। तो बात कर लें कॉम्प्लियंस की, तो कॉम्प्लियंस एक क्या है, पैसिव।
अनुपालन करेगा लेकिन पैसिवली अनुपालन करेगा, एक्टिवली नहीं करेगा। पैसिव एक्टिव समझते हो ना? पैसिव मतलब किसी ने कह दिया है तो कर रहे हैं, हमें नहीं करना, हमें नहीं खानी दवाइयां, किसी ने बोल दी है तो खा रहे हैं, ठीक है, भले मैं बीमार हूं यार, मेरे को नहीं खानी दवाई, होगा होगा जो होगा देखा जाएगा। तो ये हो गया पैसिव, यानी कि extent to which patient take prescribe medication. Yes I am taking my medication. Doctor पूछे दवाइयां खा रहे हो? हाँ मैं दवाइयां खा रहा हूं। अब इसमें यह है, पता डॉक्टर दवा सुबह लिखी पता दोपहर को खा रहा है, दोपहर वाली शाम को खा रहा है, शाम वाली अगले दिन खा रहा है, दवाइयां तो खा रहा है बट पैसिवली, है ना, खा रहा है दवाइयां। एडहेरेंस एक्टिव है यहां पर, ठीक है। Extent to which patient self administers medication exactly as prescribed, word आ गया एक, एग्जैक्टली एज प्रिस्क्राइब्ड, जिस जिस प्रकार से कहा गया है, ठीक है। तो जब डॉक्टर पूछेगा क्या दवाइयां खाई, तो बोलेगा yes I am taking my medication, मैं अपनी दवाइयां ले रहा हूं एज प्रिस्क्राइब, जैसा आपने प्रिस्क्राइब किया। The correct number of drops, जितनी ड्रॉप आपने बताई, अगर कोई ड्रॉपर है तो जितनी दो ड्रॉप बताई तो दो ही ड्रॉप ले रहा हूं मैं, ठीक है। इन द करेक्ट आई, और जिस आंख में बताई उसी आंख में डाल रहा हूं। At the correct time of the day, आपने रात में बोली है तो मैं आठ से नौ के बीच में हर हालत में दवाई डाल लेता हूं। समझ में आ गई बात? तो एडहेरेंस और कॉम्प्लायंस दोनों में ही दवाइयां ली जा रही हैं, बट छोटा सा डिफरेंस है, ठीक है। एक है पैसिव और एक है active. Persistence, length of time over which a patient continue to take medication, कितने लंबे समय तक तो दवाइयां खा रहा है, तो वो आंसर बोलेगा जब डॉक्टर पूछेगा भैया दवाइयां कब से खा रहे हो, तो इसका आंसर क्या आएगा, I have been taken my medication for past six month as prescribed, मैं पिछले छह महीने से दवाइयां खा रहा हूं जैसे कि आपने प्रिस्क्राइब किया है। तो परसिस्टेंस है वो, यानी कि लगातार दवाइयां खा रहा है। तो तीनों टर्म अगर आ जाते हैं कभी एमसीक्यू में तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ये दोनों टर्म्स आपको कंफ्यूज कर सकते हैं। बात समझ में आ गई? नेक्स्ट, मेडिकेशन नॉन एडहेरेंस। हाँ, इसी की तो बात करनी है हमको। एडहेरेंस का मतलब समझ में आ गया। दिक्कत क्या है मेडिकेशन नॉन एडहेरेंस की? ज्यादातर होता क्या है, पेशेंट सही से दवाइयां नहीं खाता है। कह रहा है it is defined as when patient don't take their medication as prescribe, जिस प्रकार प्रिस्क्राइब किया गया है उस प्रकार से मेडिसिन नहीं खा रहा है। सुबह की भूल गया, ठीक है, जो सुबह की खुराक थी वो शाम को खा रहा है, इस टाइप से, मतलब वो एडहेरेंट नहीं है, वो अनुपालन नहीं कर रहा है। It is unfortunately fairly common, दुर्भाग्यवश ये बहुत ही आम है, लोग अनुपालन या एडहेरेंट नहीं रह पाते हैं दवाइयों को लेकर के। विद रिसर्च शोइंग, रिसर्च बताती है that patient don't take their medication as prescribed about half the time. Half the time मतलब ऐसा मान लो कि फिफ्टी परसेंट आप सही तरीके से दवाइयां नहीं ले पाते हैं। अगर आपने आज आठ बजे ले ली है तो डेफिनेटली अगले दिन आप आठ बजे लेना भूल जाएंगे, उसको दस या ग्यारह बजे लेते हैं जाकर के, ठीक है ना। तो ये दिक्कत है।
अब डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया, नॉन एडहेरेंस को लेकर के कुछ डायमेंशंस तय करे कि आखिरकार किन किन डायमेंशंस के तहत या किन किन फैक्टर के तहत नॉन एडहेरेंस होती है। तो adherence is a multi dimensional phenomena कि अगर अनुपालन करना है तो कई सारे फिनोमेना यहाँ पे काम करते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और उसने फाइव सेट्स या फैक्टर्स तय किए डब्ल्यू एच ओ ने, जिसको डायमेंशंस कहा है, ठीक है, एडहेरेंस, ठीक है ना। तो सोशल या इकोनॉमिक फैक्टर हो सकता है, हेल्थ केयर सिस्टम हो सकता है, कंडीशन रिलेटेड फैक्टर होता है। अब इनके अंदर क्या क्या होता है बातें करेंगे अभी हम लोग। पेशेंट रिलेटेड फैक्टर हो सकते हैं या थेरेपी रिलेटेड फैक्टर हो सकते हैं। ये सारे फैक्टर्स हैं नॉन एडहेरेंट के लिए, यानी कि है ना, factors influencing non adherence, these are the factors जो कि, यानी कि यूँ कह लें हम लोग, ये फैक्टर हैं जो एडहेरेंस को अफेक्ट करते हैं या ये फैक्टर हैं जो नॉन एडहेरेंट के लिए उकसाते हैं, दोनों तरीके से बात हो जाएगी, ठीक है। तो मोटा मोटा पाँच हमने इसको इस तरह समझा है। The five dimensions of adherence, dimensions की बात आएगी तो socio economic, health care system, ठीक है, कंडीशन रिलेटेड, अभी बात करेंगे क्या क्या होता है ये, थेरेपी रिलेटेड और पेशेंट रिलेटेड। अब बहुत सिंपल है, इसके अंदर सब बातें आप लोग जानते हैं। सोशल एंड इकोनॉमिक फैक्टर की बात करूँ, social and economic factor for non adherence medication include, इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, कौन कौन से सोशल और इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं जो कि नॉन एडहेरेंस के लिए जिम्मेदार होते हैं। लो हेल्थ लिटरेसी, हेल्थ को लेकर के लिटरेसी, ज्ञान है ही नहीं, नॉलेज है ही नहीं कि हाँ दवाइयाँ खाएँगे तो क्या इफेक्ट आएगा, दवाएँ नहीं खाएँगे तो क्या इफेक्ट आएगा, उसको लेकर कोई नॉलेज नहीं है। बिजी शेड्यूल, आदमी आजकल बहुत बिजी है, दो वक्त की रोटी कमाने के लिए वो सुबह निकल जाता है, शाम को आता है, होश नहीं होता, सुबह निकल के ऑफिस के लिए दवाइयाँ घर छूट गई, भूल गए अब दोपहर की दवाई खाना, ठीक है ना। Limited access to health care facility काफी कम है, क्योंकि जैसे पता ही है डेवलपिंग कंट्री है अपनी, तो जो हेल्थ केयर फैसिलिटी है वो उतनी ज़्यादा हर जगह अवेलेबल नहीं है, तो लोग इजीली एक्सेस नहीं कर पाते हैं, और अगर कहीं पास में है भी तो लंबी लंबी लाइन लगती हैं, तो आदमी लेट हो रहा है, टाइम जा रहा है, तो उसकी वजह से वो नहीं जाता है, या दवाइयाँ खत्म होगी तो वापस नहीं जा रहा है, तो इस चक्कर में वो क्या कर रहा है, दवाइयाँ प्रॉपर नहीं खा पा रहा है। लिमिटेड इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी, सारी की सारी दवाइयों के ऊपर क्या लिखी होती है, इंग्लिश भाषा लिखी होती है, और लोगों को इंग्लिश का ज्ञान कम है तो दवाइयों को सही से इसीलिए प्रॉपर कई बार नहीं खा पाता है। इनएबिलिटी और difficulty to access the pharmacy, कई बार क्या फार्मेसी काफी दूर होती है तो दवाई खत्म हो गई और दोबारा दवाई लेने नहीं जा पाया। हाई कॉस्ट ऑफ मेडिसिन, एक बार तो दवाई ले ली बेचारा, ले आया दो हजार रुपए की, अब वो कह रहा है मेरे पास पैसे ही नहीं है, मैं कैसे जाऊं दोबारा दवाई लेने, ठीक है, high cost. Burdensome schedule, burdensome मतलब कहीं ना कहीं ये बिजी शेड्यूल या बर्डनसम, बिजी होता है बहुत बिजी, बर्डनसम मतलब काम बहुत ज्यादा है, इतनी फाइलें लगी हैं कतार से कि काम करना है, उस बीच आप दवाई खाना भूल गए। अनस्टेबल लिविंग कंडीशन, यानी कि आप क्या हो रहा है, लगातार आपके ट्रांसफर हो रहे हैं, ठीक है, आपका इलाज चलना था साल डेढ़ साल, आपने यहाँ पे यहाँ के डॉक्टर से इलाज चालू किया, छह महीने बाद आपका ट्रांसफर हो गया। या जो लोग होमलेसनेस है, जिनके पास घर नहीं है, बंजारों की तरह रह रहे हैं, किराए पर रह रहे हैं, इधर से उधर जा रहे हैं, तो ये बड़ा दिक्कत है। इस वजह से भी क्या है, नॉन एडहेरेंस होती है। कल्चरल एंड ले बिलीफ, है ना, जो हमारे सांस्कृतिक और सब, आ, मान्यताएं हैं कुछ अबाउट इलनेस और ट्रीटमेंट, बीमारियों को लेकर के अरे यार इसकी दवाइयाँ मत खाओ, है ना, तो कुछ हमारे कल्चरल बिलीफ होते हैं जो क्या करते हैं, दवाई खाने के लिए हमको रोक देते हैं कि इस चीज़ की दवाई नहीं खाई जाएगी, इसको खाओगे तो ऐसा हो जाएगा, कुछ है ना बिलीफ है। जैसे कि सु-, देखा था जब पोलियो ड्रॉप्स चलते थे उसका बड़ा विरोध होता था पोलियो ड्रॉप्स का, है ना, तो होता है कुछ। Lack of health care insurance, लोगों के पास इंश्योरेंस नहीं है आजकल, तो कभी कोई लंबी बीमारी हो गई है, खर्चा ज़्यादा आ रहा है तो इंश्योरेंस है नहीं, पैसा कहाँ से आएगा, दिक्कत हो जाती है। एल्डर अब्यूज, एल्डर अब्यूज मतलब जो बूढ़े लोग हैं बेचारे, अब जो घर में बूढ़े लोग हो जाते हैं तो उनके ऊपर जब खर्चा करने, भाई बीमार रहता है आदमी, बूढ़ा आदमी जल्दी बीमार होता है, दवाइयाँ लंबी चलती हैं, तो होता क्या उनकी बीमारियों का जो उनके बच्चे हैं या जो उनके, आ, वो हैं केयर टेकर हैं, वो उनके ऊपर पैसा खर्च करना नहीं चाह रहे हैं, तो सही से खाना पीना नहीं देना, दवाइयाँ टाइम पे नहीं दे दी, एक वक्त का लिया है खत्म होगी तो फिर बीस दिन बाद फिर दिलवा रहे हैं, तो इस टाइप से क्या है ये एल्डर अब्यूज। तो बहुत सारे कारण हैं, आप जो मन से अब तो समझ में आ ही गया होगा, तो याद भी हो गई होंगी काफी सारी चीजें, तो मन से बना के भी इसको लिख सकते हैं। ये तो हो गया क्या सोशल और इकोनॉमिक। दूसरा हेल्थ केयर सिस्टम फैक्टर, जो हेल्थ केयर सिस्टम है यानी कि जो क्लिनिक है या हॉस्पिटल है, उसमें कुछ सिस्टम में डिफेक्ट्स हैं। क्या डिफेक्ट्स हैं? कुछ खामियां हैं जिसकी वजह से नॉन एडहेरेंस हो जाती है। क्या खामियां हैं? Poor relationship between the provider and patient, मतलब जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, वहां पे जो फार्मासिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, उनका पेशेंट से प्रॉपर कनेक्शन नहीं हो पाता है। तो पेशेंट क्या है कि जब भाई पेशेंट भरोसा करेगा फार्मासिस्ट पे, डॉक्टर्स पे, तो वो दवाइयों को भी प्रॉपर खाता है। Poor communication skill, proper communication skill नहीं है, जिसकी वजह से प्रॉपर वार्तालाप नहीं हो पाई है। और कम्युनिकेशन स्किल्स को हमने समझा था, जो पहला चैप्टर हमने पढ़े हैं कि कम्युनिकेशन स्किल का बहुत बड़ा रोल होता है। जब कम्युनिकेशन स्किल ही प्रॉपर नहीं है तो क्या होगा, दवाइयां प्रॉपर नहीं खाई जाएंगी पेशेंट के द्वारा और नॉन एडहेरेंस होगा। Disparity between the health belief of the health care provider and patient. Disparity, disparity होता है मतलब जो ये है हेल्थ केयर प्रोवाइडर है उसका हेल्थ को लेकर के जो बिलीफ है और पेशेंट का हेल्थ को लेकर जो बिलीफ है वो मैच नहीं कर रहे, ठीक है ना। वो अपनी हाँ करा रहा है, वो भाई जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर होता है अपना साइंटिफिक चलेगा, पेशेंट अपना कुछ अलग तरीके से चल रहा है। तो हेल्थ केयर प्रोवाइडर या फार्मासिस्ट का काम होता है कि उसको अपने ही तरीके से ढाले ताकि पेशेंट समझे कि जो तुम सोच रहे हो या जो तुम करना चाह रहे हो वो तुम्हारी हेल्थ के लिए क्या होगा, नुकसानदायक हो जाएगा। Lack of positive reinforcement from the health care provider, lack of positive reinforcement, reinforcement होता है कोई चीज लागू करना, कि वो पेशेंट को पॉजिटिवली रीइंफोर्स नहीं कर पा रहे हैं, है ना, कि आपकी बीमारी है, अगर आप प्रॉपर दवाइयां खाएंगे तो जल्दी ठीक होंगे और स्वस्थ हो जाएंगे और प्रॉपर काम करेंगे। एक तरह का उसके अंदर मोटिवेट नहीं कर पा रहे हैं, उसको पॉजिटिव रीइंफोर्स नहीं कर पाते हैं हेल्थ केयर प्रोवाइडर, जिससे कि पेशेंट टाइम से दवाइयां खाए।
Weak capacity of system to educate patient and provide follow up. कई बार बहुत से सिस्टम ऐसे होते हैं, हाँ पेशेंट आया उनने, ठीक है, पर्चा लिखा, दवाइयाँ लिखी, पैसा आ गया, खत्म कहानी। अब पेशेंट दोबारा आ रहा है कि नहीं आ रहा उन्हें मतलब नहीं, फॉलो अप नहीं हो पा रहा पेशेंट के साथ, ठीक है ना। उनको पेशेंट को प्रॉपर एजुकेट नहीं कर पा रहे हैं कि क्या बीमारी है, नहीं खाओगे तो क्या हो जाएगा, खाओगे तो कितनी जल्दी ठीक हो जाओगे और कब कब आपको आना है, फॉलो अप नहीं हो पा रहा पेशेंट के साथ कि पेशेंट को है ना बुलाना पड़ता है, दस दिन बाद आओ, बारह दिन बाद आओ, कब, जब बीमारी लंबी होती है। Lack of knowledge about adherence and effective interventions. बहुत से क्लिनिक डॉक्टर्स या फार्मासिस्ट प्रॉपर ऐसे उनको एडहेरेंस की इंपॉर्टेंस पता ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है एडहेरेंस एक प्रॉब्लम है, एडहेरेंस को प्रॉब्लम मानते ही नहीं है। वो कहता है अरे तुमने नहीं खाई तुम्हारी गलती, भैया पेशेंट ने नहीं खाया तो उसमें कहीं ना कहीं हम पढ़ रहे हैं ना, ये देखा पाँच फैक्टर हैं, पेशेंट की तरफ की गलती तो है ही है, कहीं ना कहीं हेल्थ केयर प्रोवाइडर की भी गलती है, ये पता ही नहीं है उनको कि हाँ हमारी भी गलती है इसमें, तो वो क्या है उनको नॉलेज नहीं है एडहेरेंस के बारे में। और इफेक्टिव इंटरवेंशन, और किस तरह से नॉन एडहेरेंस को इफेक्टिवली इंटरवीन किया जाए, दखलंदाजी देकर के उस नॉन एडहेरेंस को एडहेरेंस की तरफ ले जाया जाए, ये तरीके भी उनको नहीं पता है, उनको इंप्रूव करने के तरीके। Patient information material written in technical terms, जो पेशेंट को आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं उसमें भाषा टेक्निकल लिखी हुई है, है ना। जैसे हम कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर तो लिख दिया हाई सिस्टोलिक प्रेशर, तो सिस्टोलिक वर्ड नहीं समझेगा पेशेंट, लेकिन हाई बीपी समझ जाएगा। हाई सिस्टोलिक प्रेशर, बात समझ, सिस्टोलिक सिस्टोल समझते हैं ना, डायस्टोल सिस्टोल दो प्रेशर होते हैं। तो बस वही है, टेक्निकल टर्म लिखे होने की वजह से कई बार क्या होता है पेशेंट को जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनको समझने में दिक्कत आती है। लॉन्ग वेट टाइम्स, कई बार क्या है डॉक्टर बहुत अच्छे हैं, हर चीज़ अच्छी है, पता चला आज आप गए हैं सुबह दस बजे लाइन लगाई है, नंबर आ रहा है बारह बजे, तो यहाँ से भी क्या है थोड़ा सा दिक्कत आती है पेशेंट को कि भाई टाइम जा रहा है, बेचारा गरीब है, उतने टाइम में वो कुछ अपनी रोजी रोटी कमाएगा, तो दिक्कत आती है। ठीक है, तो ये कहाँ की दिक्कत आ गई, हेल्थ केयर सिस्टम के फैक्टर आ गए नॉन एडहेरेंस के लिए। कंडीशन रिलेटेड फैक्टर, कंडीशन मतलब आपको जो बीमारी है या डिसऑर्डर है, ठीक है, वो किस प्रकार की बीमारी है वो भी कई बार क्या करती है, दखलंदाजी देती है। कैसे, जैसे डिक्रीज इन सिम्टम सीवियरिटी, दवाई खाई, दवा चलनी थी कब, जैसे कि आपको छोटी सी बात बताएँ, अगर हाँ तो जैसे टीबी का केस आपने देखा होगा, पढ़ लिया होगा चैप्टर अगर, तो टीबी सात आठ महीने में सही होती है। टीबी का ट्रीटमेंट जब होता है तो डेढ़ दो महीने के अंदर टीबी के सारे लगभग सिम्टम खत्म से हो जाते हैं, रिलैक्स हो जाता है पेशेंट पूरी तरीके से। लेकिन टीबी का जो बैक्टीरिया है वो बॉडी के अंदर रहता है, पूरा खत्म होने में उसे सात आठ महीने लगते हैं। जानते हो ये बात, जानते हो अच्छी बात है, नहीं जानते तो समझ लो। अब सिम्टम्स या सीवियरिटी तो कम होगी, टीबी थी, खांसी बहुत आ रही थी, कफ बहुत आ रहा था, वो तो खत्म हो गया, पेशेंट ने कहा मैं तो ठीक हो गया, अब वो दवाइयां टाइम से नहीं खा रहा, बस यहीं स्टार्ट होती है नॉन एडहेरेंस या disappearance of symptoms of patient.
भाई या तो क्या हुआ, कम हो गया, या कई बार सिम्टम्स बिल्कुल गायब हो जाते हैं लेकिन कीटाणु नहीं मरता है। जब सिम्टम्स गायब हो गए तो पेशेंट को लगता है मैं ठीक हो गया, जबकि ऐसा नहीं होता। इसलिए कहते हैं दवाई का कोर्स पूरा करना होता है। Then patient with depression may not show the interest to take medication. जो डिप्रेशन में वो कहेगा यार मैं क्या करूंगा ठीक होकर, मर जाऊं इससे अच्छा तो मैं। तो डिप्रेस्ड पेशेंट के साथ दिक्कत है नॉन एडहेरेंस को लेकर के। पेशेंट विद साइकेट्रिक डिसऑर्डर, अब जो, जो पागलपन है, जो पेशेंट पागल टाइप का है, ठीक है ना, साइको, साइ, उनका दिमागी प्रॉब्लम है, वो तो दवाइयाँ वैसे भी नहीं खाते हैं, तो आपकी जो डिजीज या डिसऑर्डर फैक्टर प्रॉब्लम भी हो सकती है कि आप नॉन एडहेरेंट है मेडिकेशन को लेकर के। अब कुछ पेशेंट के फैक्टर जान लें कि पेशेंट रिलेटेड फैक्टर जो उसे खुद के फैक्टर हो सकते हैं, वो विजुअल इंपेयरमेंट, उसे नहीं दिख रही है दवाइयाँ कैसी हैं, प्रॉपर नहीं दिखाई पड़ता, आंखों से कमजोर है, बूढ़ा बाड़ा है, तो दवाइयाँ नहीं पहचान पाता कौन सी दवाई अभी खानी कौन सी दवाई बाद में खानी है। कॉग्निटिव इंपेयरमेंट मतलब तालमेल नहीं भिड़ा पाता, कॉग्निटिव मतलब प्रॉपर काम नहीं कर पाता है, सोचने समझने की क्षमता कम है, अच्छा दवाई खानी है नहीं खानी है, वो सोच समझ नहीं पाता है। इम्पेयर मोबिलिटी मतलब इम्पेयर मतलब प्रॉपर नहीं, क्या मोबिलिटी, चलने फिरने में असमर्थ है, तो दवाइयां दूर रखी बेचारा चल के नहीं जा पाया। या स्वेलिंग प्रॉब्लम, निगलना, स्वेलो मतलब निगलना, कुछ लोगों को निगलने में भी दिक्कत आती है, बड़ी बड़ी टैबलेट नहीं निगल पाते हैं, वो डर डरते हैं फिर कि फंस ना जाए, फंस गई तो मैं मर जाऊंगा, तो वो नहीं खाते फिर दवाइयां। Poor understanding about the disease condition, बीमारी के बारे में प्रॉपर नॉलेज ही नहीं है। जैसे मैंने बताया एक उदाहरण दिया टीबी का, सिम्टम तो चले गए, अगर उसे प्रॉपर नॉलेज होगी कि कीटाणु रहते हैं और वो दोबारा आ सकता है तो वो दवाइयां प्रॉपर खाएगा। उसे ये लग रहा है कि मैं तो ठीक हो गया, फिर वो दवाइयां प्रॉपर नहीं खाएगा। एडवर्स इफेक्ट के डर की वजह से नहीं खाता है। साइकोसोशल स्ट्रेस होता है, है ना, दिमागी तौर पे कि यार यार मुझको बीमारी है, मैं तो ठीक हूँ, उसको बीमारी नहीं है, तो इस टाइप से एक साइकोसोशल स्ट्रेस रहता है। एक्सपेक्टेशन और attitude toward the treatment, treatment के प्रति उसका क्या रवैया है, है ना। वो सोचता है, एक सोचेगा कि यार मैं पूरा कोर्स करूंगा, एक सोचेगा बस सिम्टम ठीक, अब मैं ठीक। जो उसका एटीट्यूड है दवाइयों खाने को लेकर के कि यार यार टाइम से नहीं भी खाऊंगा ना तो भी मैं ठीक हो जाऊंगा, और एक होता है नहीं टाइम से खाऊंगा तो जल्दी ठीक हो जाऊंगा। एक होता है कि अरे यार दो घंटे लेटी तो खा लिया, क्या फर्क पड़ रहा है। तो ये एटीट्यूड कैसा है दवाइयों के प्रति उसका, वो दिखाता है। Fear of possible adverse effect, उसको डर लगता है कहीं कोई एडवर्स इफेक्ट तो नहीं हो जाएगा, दवाई खाऊंगा बॉडी में कहीं खा रहा हूं इस, इस बीमारी के लिए हो जाए कोई और चीज, बॉडी में कोई ऑर्गन डैमेज हो जाए। फियर ऑफ डिपेंडेंस, डिपेंडेंस मतलब डर लगता है कि मैं दवाइयों के ऊपर निर्भर तो नहीं हो जाऊंगा हमेशा के लिए, जिंदगी भर दवाइयां खानी पड़ी मेरे को, इस चक्कर में नहीं खाता है। अल्कोहल और सब्सटेंस अब्यूज, अब दारू पी रहा है या किसी टाइप का नशा कर रहा है तो भी वो दूसरी दवाइयां, मतलब जो अपनी बीमारी की दवाइयां हैं वो नहीं खा पाएगा। एंजाइटी, चिंता है, गुस्से में है, तो ये सब फैक्टर्स हैं जो पेशेंट के खुद के पर्सनल होते हैं जिसकी वजह से वो नॉन एडहेरेंट हो जाता है मेडिकेशन को लेकर के, ठीक है।
थेरेपी रिलेटेड फैक्टर, थेरेपी जो पूरा ट्रीटमेंट चल रहा है, तो कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ मेडिकेशन, अगर आपका जब ट्रीटमेंट चल रहा है और मेडिकेशन का रेजिमेंट, जो मेडिकेशन है वो कॉम्प्लेक्स है, बहुत सारी चार पांच तरह की दवाइयां हैं, है ना, नंबर ऑफ डेली डोज, एक तो दवाइयां चार पांच तरह की हैं, दिन में चार पांच बार खानी है, ये दवाई सुबह खानी है, ये दवाई बारह बजे खानी है, ये दवाई चार बजे खानी है, तो इस तरह से नंबर ऑफ कॉन्करेंट मेडिकेशन या एक साथ कॉन्करेंट मतलब कई सारी, एक साथ कई सारी मेडिकेशन और दिन में कई बार दवाई खानी है, वो बेचारा परेशान हो जाता है कौन सी दवाई कब खाऊं, तो जाहिर सी बात है कभी ना कभी तो वो भूलेगा और मिसमैच हो जाता है तो भूल जाता है। Treatment require mastery of certain techniques, कई बार कुछ ट्रीटमेंट ऐसे होते हैं जिसमें आपको आ, कुछ चीजें सीखनी पड़ती हैं, जैसे कि इंजेक्शन, इंसुलिन है वो आपको खुद ही लगाना पड़ेगा, है ना, सफर में है कहीं पे तो वो इंजेक्शन लगाना आपको सीखना पड़ता है, ठीक। इनहेलर, इनहेलर का सही लेने का तरीका सीखना पड़ता है। तो इस चक्कर में कई बार क्या होता है वो परफेक्ट नहीं होते हैं, तो वो क्या है, जैसे मान लो कि सफर में गए इंसान को कहा शाम तक लौट आऊंगा, आज दोपहर का इंजेक्शन नहीं लूंगा मैं, मुझे लगाना नहीं आता। तो इस प्रकार अगर ये दो चीज़ें आपको नहीं आती तो आप ये मेडिकेशन नहीं ले पाएंगे, आपको किसी ना किसी की जरूरत पड़ती है। ड्यूरेशन ऑफ थेरेपी, कई बार क्या होता है थेरेपी बहुत लंबी है, आदमी हट जाता है, यार इतने लंबे समय तक दवाई खाऊंगा मैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा नॉन एडहेरेंस हो जाता है। Frequent changes in medication regimen, कई बार क्या होता है लगातार दवाइयां बदल रही हैं, डॉक्टर ने हफ्ते भर कुछ चलाई, फिर पंद्रह दिन कुछ चलाई, होता है कई बार कुछ थेरेपी ऐसी होती है जिनमें लगातार दवाइयां बदलनी पड़ती हैं, तो पेशेंट के दिमाग में बात उल्टी जाती है कि यार ये बार बार दवाइयां बदल रहा है, क्या मैं ठीक नहीं हो पा रहा हूं, तो इस टाइप से उसके दिमाग में क्या है चीजें चलती हैं। Lack of immediate benefit of therapy, ठीक है, इमीडिएट बेनिफिट, वो चाहता है कि वो तुरंत आराम मिल जाए थेरेपी से, ठीक है, लेकिन जो थेरेपी होती है उसमें लैक है, तुरंत आराम नहीं मिलेगा, दो चार छह दिन या दस दिन के बाद आराम मिलना स्टार्ट होता है। Medication with social stigma attach to use, stigma मतलब होता है एक तरह का कलंक, यानी कि अगर आप ये ये दवाई खा रहे हैं तो इसका मतलब आपके अंदर या शरीर के अंदर किसी प्रकार की कोई कमजोरी है। तो एक खास तरह की दवाई खाने का मतलब आप क्या हो, कलंकित कहलाओ। कलंक मतलब एक वर्ड हिंदी का, स्टिग्मा का मतलब कलंक होता है, तो इसका मतलब हो गया कि आपको ऐसा लगेगा कि यार ये दवाई मैं खा रहा हूं तो मेरे अंदर कुछ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये दवाई मेरे को नहीं खानी चाहिए, ठीक है ना। तो ये सोशल स्टिग्मा होता है कि नहीं नहीं ये दवाई नहीं खानी चाहिए। एक्चुअल और perceived unpleasant side effect, actual या परसीव्ड, जो एक्चुअल में उसके साइड इफेक्ट होते हैं या वो जो कुछ सोचता है कि यार ये साइड इफेक्ट मेरे को हो रहे हैं, तो उसकी वजह से वो थेरेपी के दौरान जो साइड इफेक्ट होते हैं उसके इसलिए वो नहीं खाता दवाइयां टाइम से। Treatment interfere with lifestyle, require significant behavioural changes, ठीक है, जब ट्रीटमेंट इंटरफेयर करता है, दखलंदाजी देता है हमारी लाइफस्टाइल में और require significant behavioural changes. Long term therapy है, ठीक है, वो हमारी लाइफस्टाइल और हमारे बिहेवियर में चेंजेस लाना चाहती है थेरेपी, तभी वो थेरेपी हमारी पूरी कामयाब होगी। ऐसी सिचुएशन में भी क्या है, नॉन एडहेरेंस हो जाता है। बात समझ में आ गई? पांच तरह के फैक्टर है हमारे पास।
ठीक है, तो अब ये तो थे फैक्टर्स कि क्या क्या रीजंस हैं जिनकी वजह से नॉन एडहेरेंस होता है। अब हम बात करें कि एक फार्मासिस्ट का क्या रोल है कि वो नॉन एडहेरेंस को ओवरकम करे, नॉन एडहेरेंस ना होने दे, या क्या क्या स्ट्रेटजीज अपनाई जा सकती हैं कि नॉन एडहेरेंस ना हो, पेशेंट अडहेयर रहे मेडिकेशन के लिए, नॉन एडहेरेंस नहीं होनी चाहिए। तो अगर हम बड़े लेवल पर बात करें तो पहला क्या आएगा, चार पांच फैक्टर बड़े कॉमन है। थेरेपेटिक पेशेंट एजुकेशन, यानी कि थेरेपेटिक पेशेंट को थेरेपी, जो थेरेपी है उसके बारे में पूरी नॉलेज दे दो, यानी कि written action plans, use of drawings, photograph, videos, उसकी हेल्प से उसको पूरी नॉलेज दो उसको थेरेपी के बारे में। सिंप्लीफाइंग ट्रीटमेंट रेजिमेंट, ठीक है ना, जो ट्रीटमेंट है उसको थोड़ा सिंपल करो, ये नहीं कि बहुत सारी मेडिसिन दिन में चार चार पांच पांच बार खानी है, कोशिश करो दिन में एक ही बार देनी है, या कंबाइंड फार्माकोलॉजिकल एजेंट्स, ऐसी मेडिसिन दो जिसके अंदर अब तुम अलग-अलग केमिकल की अलग-अलग दवाइयां दे रहे हो, इससे बढ़िया एक दवाई ऐसी दो जिसके अंदर सारे केमिकल हो, है ना। Combined pharmacological agents, tailored to patient preferences and daily lifestyle. और जो दवाइयां दे रहे हो वो टेलर्ड, टेलर्ड मतलब इस प्रकार दो कि जो पेशेंट का लाइफस्टाइल है, अच्छा सुबह उठता है फिर ऑफिस चला जाता है और फिर वो ट्रेन के सफर में होता है, तो दवाइयों को इस तरह से दो कि वो उसके जो लाइफस्टाइल है उसकी लाइफस्टाइल में सेट बैठ जाए वो, तो, तो उसको खाएगा। मिनिमाइज ट्रीटमेंट कॉस्ट, अगर ट्रीटमेंट लंबा चलने वाला है तो कोशिश करें जेनरिक मेडिसिन दें जिसकी वजह से क्या है ट्रीटमेंट कॉस्ट सस्ती रहेगी, सस्ती रहेगी तो रेगुलर खाता रहेगा। रिमाइंडर प्रोग्राम, उसको बार बार रिमाइंडर यानी कि ईमेल है, फोन कॉल्स है, टेक्स्ट मैसेज है, स्मार्टफोन है, एप्लीकेशन, कई सारी एप्लीकेशन आती हैं आजकल, उसके माध्यम से उसे बार बार रिमाइंड कराते रहें कि ये ये दवाई आपने खाई है कि नहीं खाई है। Early follow up visits and short term treatment goals, शुरुआत में थोड़ा जल्दी जल्दी पेशेंट को बुलाएं और शॉर्ट टर्म गोल्स रखें, बीस दिन का पच्चीस दिन का, एकदम से लंबा ना कर दें कि पहले दिन आया पेशेंट उसको सीधा कर जाओ छह महीने बाद आना, फिर तो वो गया। तो शुरुआत में अर्ली फॉलो अप विजिट्स, जल्दी जल्दी विजिट करवाने हैं पेशेंट को पाँच पाँच दस दस दिन के बाद, और शॉर्ट ट्रीटमेंट गोल कर रखने हैं दस दिन पंद्रह दिन का, और फिर जब एक ट्रीटमेंट गोल में सेट हो जाएगा वो, फिर उसको एक लंबा डोज दे करके कि हाँ अब, अब आप पाँच से छः महीने दवाइयाँ खाइए फिर दिखाइएगा। Maximising placebo effect, placebo effect होता है, प्लेसेबो क्या, कौन सी दवाइयाँ होती हैं पता है? प्लेसेबो, प्लेसेबो पता है, ऐसी दवाइयां जो इनर्ट होती हैं जिसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी केमिकल नहीं पाया जाता है, बस पेशेंट कहता है मैं बीमार हूं मुझे दवाई दो, डॉक्टर कहता है तुम्हारे अंदर कोई रिपोर्ट ऐसी नहीं आई है कि तुम बीमार हो, वो कह रहा है नहीं मुझे दवाई दो मैं बीमार हूं, तो डॉक्टर फिर उसको एक ऐसी टैबलेट या कैप्सूल देता है जो सिर्फ क्या होती है, देखने में टैबलेट जैसी होती है, अंदर पाउडर होता है, वो इनर्ट होता है, वो ना किसी प्रकार का ना कोई एक्शन करेगा ना कोई रिएक्शन करेगा बॉडी के अंदर। पेशेंट को लगता है कि डॉक्टर ने मेरे को दवाई दे दी, ठीक है ना, और वो दवाई खाता है और उसको लगता है अब मैं ठीक हो रहा हूं। तो मैक्सिमाइजिंग प्लेसेबो इफेक्ट, ठीक है, यानी कि जब ऐसी दवाइयां आप दे रहे हैं तो उसको पॉजिटिव इफेक्ट आने चाहिए कि हाँ मैं ठीक हो रहा हूँ, ना कि नोसेबो इफेक्ट आने चाहिए। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि दवाई खा करके मैं और बीमार हो गया हूँ, ऐसा नहीं लगना चाहिए, ठीक है ना। तो जो प्लेसेबो इफेक्ट है वो ज़्यादा आना चाहिए कि हाँ अब मैं ठीक हो रहा हूँ और मेरी हालत और बिगड़ रही है, इस इफेक्ट को कम करना है। तो ये एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः तो कॉमन है जो आपको लिखने लिखने हैं। इसके अलावा यानी कि इन पॉइंट्स में लिखने आ, लिखेंगे अगर तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं। करीब करीब हमारे पास है चौदह पॉइंट। क्या क्या पॉइंट है, सेम ऊपर वाले छह पॉइंट तो रहेंगे रहेंगे, उसके अलावा कुछ और पॉइंट्स भी हैं। Be friendly and approachable to the patient, patient के साथ थोड़ा फ्रेंडली रहें तो पेशेंट को क्या रहेगा कि अरे यार फार्मासिस्ट तो बड़ा अच्छा है, मेरे साथ मेरा फ्रेंड की तरह बात की इसने, जस्ट लाइक हमने जो सीखा था कहाँ पर, कम्युनिकेशन स्किल वाले चैप्टर में सीखा था, है ना। हमने कहाँ सीखा था, कम्युनिकेशन स्किल्स के अंदर, कि किस प्रकार कम्युनिकेशन स्किल्स मैटर करेंगी। तो उसके बाद फ्रेंडली अप्रोच रखना है। इंप्रूव कम्युनिकेशन स्किल, तो फ्रेंडली अप्रोच के साथ साथ ये दोनों कहीं ना कहीं आपस में इंटरलिंक हो जाएंगे। Take into account the spiritual and psychological needs of the patient. अगर पेशेंट बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल है, व्रत वगैरह रखता है, ठीक है, ऐसे टाइम में दवाइयाँ नहीं खाएगा, तो वो सब चीज़ों को देखते हुए उसके जो है दवाइयों के गोल को सेट करना है। इंप्रूव है पेशेंट एजुकेशन, प्लस पेशेंट की एजुकेशन को इंप्रूव करना है। जैसे बताना है कि भाई बहुत सी दवाइयाँ हैं, आप फास्ट में भी खा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके एजुकेशन, बीमारी को लेकर के, दवाइयों को लेकर के उसको थोड़ा एजुकेट करना है। Encourage the patient to discuss their main concern. Patient को इंकरेज करना, प्रोत्साहित करना है कि वो अपना मेन कंसर्न, मेन उसका चिंता का जो विषय है उसको वो डिस्कस करे विदाउट इंटरप्शन और प्रीमेच्योर क्लोजिंग। क्लोजिंग मतलब समझ रहे हो ना, जब पेशेंट अपना मेन कंसर्न, अपने सबसे बड़ी चिंता का विषय जब आपके साथ डिस्कस कर रहा होगा तो आप उसको इंटरप्ट नहीं करेंगे और प्रीमेच्योर, ऐसे नहीं बोले हाँ ठीक है मैं समझ गया, ओके ओके, ऐसा नहीं करेंगे आप। उसको पूरा सुने। जब पेशेंट को लगेगा ना उसने मेरे को पूरा सुना है तो उसको फील आएगा कि मेरे को सुनने की वजह से उसने जो दवाइयां दी हैं वो एकदम परफेक्ट दी होंगी। Elicit the patient perception of the illness and the associated feeling and expectation. Elicit मतलब एक तरह से explain. Elicit the patient perception, patient का जो परसेप्शन है उसको एलिसिट करना है, समझना है इलनेस को लेकर के वो क्या सोच रहा है, ठीक है। The and the associated feeling, और उसकी क्या फीलिंग्स है उस बीमारी को लेकर के, ठीक है, और क्या, और वो क्या चाह, क्या चाहता है, क्यों आया है हमारे पास वो। जाहिर सी बात है ठीक होने तो आया है, लेकिन हो सकता है कई बार कुछ और कंडीशंस भी होती हैं जो वो डॉक्टर्स के साथ या हेल्थ केयर प्रोवाइडर उनके साथ शेयर करता है, तो उसको सुनना है अच्छे से। Elicit the patient perception, patient का क्या परसेप्शन है, वो क्या सोचता है, क्या चाहता है, इसको आपको ध्यान से समझना है। Learning method of active listening and empathy, यहाँ पे भी कम्युनिकेशन स्किल का आ गया कि आपको एक्टिव लिसनिंग करनी है और एम्पैथी आपको इस तरह शो करना कि आप बिल्कुल वैसा ही फील कर रहे हो जैसा कि पेशेंट फील कर रहा है, ऐसा आपके अंदर होना चाहिए।
Give clear explanation regarding disease and drugs. Drugs और बीमारी को लेकर के एकदम क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस देने हैं कि क्या बीमारी है और कैसे खाना है, सारी चीजें। चेक द पेशेंट अंडरस्टैंडिंग, वही वाली बात आ गई जो हमने कम्युनिकेशन स्किल में सीखा था कि थोड़ा सा क्रॉस क्वेश्चन करेंगे, जो आपने समझाया है पेशेंट को कुछ क्रॉस क्वेश्चन करेंगे जिससे कि आप ये समझ पाएँ कि हाँ पेशेंट हमारी सारी बात समझ गया है। सिंप्लीफाई द थेरेपेटिक रेजिमेंट, जैसे कि थेरेपेटिक रेजिमेंट हमने ऊपर देखा कि सिंपल करें, ऐसा नहीं बहुत सारी दवाइयां दें, कोशिश करें बहुत सारे केमिकल वाली एक दवाई दे जिससे कि बहुत ज़्यादा दवाइयां उसे ना खानी पड़े। मॉनिटर द बेनिफिशियल इफेक्ट, समय समय पर पेशेंट से आप बात करेंगे, ठीक है, कांटेक्ट करेंगे, चाहे फोन के थ्रू मेल के थ्रू जैसे मर्जी, और उससे जानेंगे क्या कि उसको बेनिफिट्स हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। Speak the same language of patient, कोशिश करें पेशेंट जिस भाषा में बात कर रहा है आप उसी भाषा में बात करें तो पेशेंट के लिए आसान होता है अपनी बातों को रखना। Involvement of the patient treatment discussion, जो पेशेंट का ट्रीटमेंट है उसका डिस्कशन जरूर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हाँ पेशेंट ने बताया मुझे ये बीमारी है तो उन्हें पर्चा लिख दिया जाओ दवाई खा लो, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये सब चीजें होती हैं, डेवलप्ड कंट्री में ऐसा हो रहा है, ठीक है। आपसे बहुत सारे बच्चे अगर लेक्चर मेरा देख रहे हैं वो लोग कह रहे होंगे सर ऐसा तो हमने कहीं नहीं देखा, ऐसा होता है। बेटा होता है ऐसा, ठीक है। जो अच्छे हॉस्पिटल हैं, बड़े हॉस्पिटल हैं, जो प्रॉपर गाइडलाइन फॉलो कर रहे हैं, वहां पे ऐसा होता है। डेवलप्ड कंट्री में ऐसा होता ही होता है, ठीक है। और खासकर आपको तब देखने को मिलेगा ये जब आपकी क्रोनिक डिजीज, लंबी बीमा-, बीमारियां होती हैं, वहां पर ये पक्का होता है। थोड़ा मोटा बुखार है, चार पांच दिन दवाइयां खानी है, तो वहां पर ये इतना लंबा प्रोसेस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हमारे पास medication adherence होता क्या है, कौन-कौन से फैक्टर उसे अफेक्ट करते हैं और क्या-क्या स्ट्रेटजी अपनानी है, वो सारी यहाँ पे चौदह स्ट्रेटजी हैं जो हम लोगों ने यहाँ डिस्कस करी, और ये छह मेन हैं जो तो करनी ही करनी है हमें, ठीक है। अब बात कर लें मेजरिंग कि क्या पेशेंट ने दवाइयां प्रॉपर खाई हैं। इसको एक डॉक्टर या एक हेल्थ केयर प्रोवाइडर किस तरीके से मेजर करेगा, किस तरह जानेगा कि पेशेंट ने दवाइयां प्रॉपर खाई हैं कि नहीं खाई हैं। तो इसके कई सारे तरीके हैं मेजर, मेजर करने के कई सारे तरीके हैं। पहला तो फॉर्मूला ही है कि कितना परसेंट, परसेंटेज ऑफ एडहेरेंस, ये इक्वल टू यहां होना चाहिए। क्या है इसका सिंपल तरीका? Total number of actual dose of the patient has consumed since last appointment. जब पिछली बार वो आया था, सपोज उसको बीस गोलियां दी गई थी खाने के लिए और उसने पंद्रह खा ली, तो total number of calculated dose to be consumed, खाने कितनी थी बीस, तो निकल आएगा यहाँ पे सिंपल, ठीक है, पंद्रह खाई, खाने कितने बीस इंटू हंड्रेड करेंगे, हमारे पास आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये आ गया परसेंटेज ऑफ एडहेरेंस। एक तरीका ये है, जब भी पेशेंट वापस आएगा उससे बोलो अपनी दवाइयां साथ लेके आए, तो पिछले से लेके पिछली डेट से लेके अगली डेट तक सीधा सीधा देख लो कि उसने दवाइयां खा कितनी खाई हैं, तो कितना परसेंट एडहेयर रहा है। एक तरीका ये हो गया, और भी तरीके हैं। नेक्स्ट तरीका है मेडिकेशन इवेंट मॉनिटरिंग सिस्टम, थोड़ा सा कॉस्टली सिस्टम है, M E M S, full form याद रखेंगे, मेडिकेशन इवेंट मॉनिटरिंग, ठीक है। इसमें होता क्या है, आ, जो कैप होती है है ना, जो ढक्कन होता है उसमें एक चिप सी लगा दी जाती है। ढक्कन जब जब खोला जाता है वो रिकॉर्ड कर लेता है टाइम और डेट, कब कब इसे खोला गया है, ठीक है। और जब जब खोला गया मतलब उसने दवाइयां खाई होंगी। तो वही चीज है, these are the most accurate method, ये सबसे एक्यूरेट मेथड होता है of measuring adherence because they record the date and time. यहाँ पे डेट और टाइम रिकॉर्ड हो जाता है। The medication bottle was open through micro processor technology embedded in the cap. Cap के अंदर एक माइक्रो प्रोसेसर टेक्नोलॉजी लगी होती है, हम खोलते हैं तो वो प्रेशर जो पड़ता है उससे उसमें वो रिकॉर्ड हो जाता है कि हाँ ढक्कन खुला है। बट इसके डिसएडवांटेज है, ये चिप लगाने का मतलब दवाइयां और महंगी हो जाएंगी। तो डिसएडवांटेज क्या है? एरेनियस है, नॉट फेथफुल। फेथफुल क्यों नहीं है, क्यों इसमें गड़बड़ हो सकती है? Because patient may remove more than one dose. Patient क्या करेगा, अच्छा यार बार बार खोलनी है, उसने क्या खोला और मान लो बंद कर दिया, दवाई नहीं निकाली, या खोला दो तीन दवाइयां एक साथ निकाल ली, ठीक है, दो तीन दवाइयां एक साथ निकाल ली उसने और उसको फिर क्या कर दिया, बंद कर दिया। दो तीन दवाइयां एक साथ निकाली और उसको बंद कर दिया, तो एरर हो गया यहां पर। वेरी एक्सपेंसिव एंड डिफरेंट, काफी एक्सपेंसिव होता है and different devices are needed for each medication. हर जो दवाई होगी, अगर पांच तरह की दवाइयां लिखी हैं तो पांचों पे चिप चाहिए होगी, बहुत महंगा हो जाएगा ये। Therefore it is an impractical way, ये एक इम्प्रैक्टिकल वे है to determine the adherence in clinical practice. तो क्लिनिकल प्रैक्टिस में तो हम इसको फॉलो नहीं कर सकते। क्लियर है? पेशेंट सेल्फ रिपोर्ट, तीसरा तरीका है पेशेंट की खुद की रिपोर्ट, यानी कि पेशेंट खुद आके बताए उसने दवाइयां कैसी खाई हैं। तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे, it is easiest method when adherence is being assessed. जब आपको एडहेरेंस को जांचना है पेशेंट की तो सबसे अच्छा तरीका है, यहां पे हम ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछेंगे। अब समझते हो ओपन एंडेड क्वेश्चन हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, जो कम्युनिकेशन स्किल पढ़ा था हमने। Instead of asking are you taking your medication, है ना, ये हमने देखा था कि बजाय इसके कि आप ये पूछो कि क्या आपने दवाइयां ली हैं, आप ये पूछेगा जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर, एचसीपी का मतलब हेल्थ केयर प्रोवाइडर, ये पूछेगा, क्या पूछना चाहिए, शुड फ्रेज, उसको ये पूछना चाहिए question along with the lines of how many times the past week या month have you skipped your medicine. आपने पिछले हफ्ते या महीनों में कितनी बार दवाइयां छोड़ी होंगी, नहीं खाई होंगी, तो बोलेगा शायद मैं चार पांच बार नहीं खाई होंगी। तो ये सही हुआ ना आंसर। पूछोगे दवाइयां खा रहे हो तो दवाइयां तो खा ही रहा है वो, आंसर नहीं मिलेगा सही से। ठीक है, एक तरीका ये हो गया। दूसरा वही पिल काउंट, हम पिल्स को काउंट कर सकते हैं। सौ दवाइयां दी थी खाने के लिए, सुबह शाम के हिसाब से काउंट कर ली जितनी बची हुई हैं। फार्मेसी डाटाबेस और रिफिल रेट, अब मान लो एक एक महीने की, हर एक एक महीने पे उसे रिफिल कराना है, पांच महीने बाद उसको दिखाना था, तो फार्मेसी से डाटा निकालेंगे कंप्यूटर से, बताओ इसने कितनी बार रिफिल कराया, पता चला पांच महीने में सिर्फ चार ही बार रिफिल कराई, जबकि करानी थी पांच बार रिफिल। तो डाटा मिल गया हमें कि सही से नहीं खा रहा है। ब्लड लेवल, ये काफी अच्छा तरीका होता है लेकिन थोड़ा कॉस्टली रहता है। आपके ब्लड में दवाई की कंसंट्रेशन कितनी है, है ना। फिर से एग्जांपल लेता हूँ टीबी वाला, टीबी की मेडिसिन जो रोज खाई जाती है उसमें छह सात महीने तक आपके ब्लड में जो मेडिक मेडिसिन का जो कंसंट्रेशन है ना वो लगातार रहना चाहिए। उतना लेवल रहने से क्या होता है, बैक्टीरिया पनप नहीं पाते हैं, फल फूल नहीं पाते हैं, प्रोपगेट नहीं कर पाते हैं और वो फिर मर जाते हैं। अगर आपने एक या दो दिन में दवाई मिस कर दी तो लेवल डाउन हो जाएगा और उसी डाउन के समय वो फटाक से क्या करेंगे, ग्रो कर जाएंगे, तो ये खतरनाक होता है। फिर एक तरीका है मॉरिस्कीस मेडिकेशन एडहेरेंस स्केल। एक स्केल बनाई गई है जहां पे कुछ क्वेश्चंस रखे गए हैं, है ना। It was design to distinguish poorly adherent patient. ये एक स्केल, स्केल क्या है, एक तरह के कुछ क्वेश्चंस हैं, उन क्वेश्चन के आंसर से हम लोग जज करते हैं कि पुअरली एडहेरेंट पेशेंट कौन है from those with medium to high adherence, ठीक है, to the anti hypertensive regimen. ये ट्रीट, uh, ये क्वेश्चन या स्केल जो है वो खासकर एंटी हाइपरटेंसिव रेजिमेन यानी कि एंटी हाइपर जिनका बीपी हाई है उनके लिए ये स्केल बनाई गई है, ठीक है। MMAS consist of questions addressing multiple reason for non adherence. यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस क्रिएट करके दिए जाते हैं जिसमें कि वो रीजन देते हैं कि क्यों आपने दवाई टाइम से नहीं खाई। जैसे कि do you sometime forget to take your high BP pills, तो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं क्या आप दवाई भूल जाते हो, बताएगा हाँ। फिर पूछेगा क्यों भूल जाते हो। Over the past two weeks were there any days that you did not take your high BP medication, पिछले दो हफ्तों में क्या कोई ऐसा दिन बीता है कि आपने हाई बीपी की दवाई नहीं ली हो। ये तमाम इस टाइप से क्वेश्चन जो है, ठीक है ना। तो मॉरिस्किस मेडिकेशन एडहेरेंस स्केल ये है। स्केल का मतलब कोई स्केल नहीं है, क्वेश्चन है। क्वेश्चन के हिसाब से जब आंसर आएंगे, अगर सबके आंसर पॉजिटिव आ रहे हैं, एडहेरेंस की तरफ आ रहे हैं तो एडहेरेंट है। सबके आंसर नो आ रहे हैं कि नहीं खा रहा, नहीं खा रहा, नहीं खा रहा, या छूट गई, छूट गई, छूट गई, तो उस हिसाब से क्या है उसका रेटिंग हो जाती है एक तरह से, ठीक है ना। Did you take your high BP medication yesterday, क्या तुमने कल खाई थी। तो इस तरह तमाम कुछ क्वेश्चन है, छह सात आठ क्वेश्चन है जिसके आधार पे हम लोग इसको क्या करते हैं, जज करते हैं। क्लियर हो गया। तो मेरे ख्याल से मेडिकेशन एडहेरेंस एक काफी इंपॉर्टेंट चीज है आज के टाइम पर, क्योंकि मेडिकेशन एडहेरेंस नहीं होगी तो बीमारी भी टाइम से सही नहीं होगी। ओके ओके, तो ये अपना लेक्चर और ये अपना चैप्टर दोनों फिनिश हो जाते हैं, ठीक है ना। तो करना क्या आप सबको पता है, रिवीजन करना है। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, और ये अपना मस्त प्यारा सा ऐप है, ठीक है। बहुत बच्चे इसको यूज कर रहे हैं, इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। आप लोगों को अगर करना है तो इसका यूज कर सकते हो। कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरी है ऐप को लेकर के, मुझे कॉल करके पूछ सकते हो। और सबसे जरूरी काम क्या करना है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। Okay, all the best.